Welcome to back my YouTube channel guys, this side Avi Sharma. आज मैं आपको बताने वाला हूं short short pattern, short short strategy, जिसके जरिए आप प्रॉफिट बनाओगे बनाओगे, ये मेरी गारंटी है मेरे दोस्त। आज की वीडियो में आप लोगों को मजा आने वाला है, मजा आने वाला है तो इस पर लाइक बनता है, कमेंट बनता है, शेयर बनता ही है, ठीक है। अगर आपको प्रॉफिट चाहिए, ठीक है, अगर लॉस से परेशान हो तो my dear friend सच बोल रहा हूँ, वीडियो को पूरा देख लेना। अगर आप प्रॉफिट नहीं बना पाओ ना यार, ऐसा हो ही नहीं सकता है, क्योंकि आपका भाई अवी शर्मा हमेशा वीडियो एक ऐसी धांसू लेके आता है जिसके जरिए यूज कर कर आप उस शॉर्ट शॉर्ट पैटर्न्स को आप प्रॉफिट डेफिनेटली बनाओगे बनाओगे, ठीक है। तो सिंपल सी वाली बात है, सारी नॉलेज लो, अच्छी नॉलेज लो, नॉलेज के साथ साथ में मनी मैनेजमेंट करना सीख लो, क्योंकि कितनी भी अच्छी नॉलेज हो अगर आपको मनी मैनेजमेंट करना नहीं आता है आप कभी भी प्रॉफिट नहीं बना सकते हो। मैं वीडियो की स्टार्टिंग में ये पॉइंट क्यों बोल रहा हूं, क्योंकि ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट है, क्योंकि बिना इन पॉइंट के सक्सेस होना ये पॉसिबल नहीं है my dear friends, ठीक है। तो हमेशा एक ऐसी नॉलेज लो, नॉलेज के साथ में वो रूल्स फॉलो करो जो ट्रेडिंग की जर्नी में ऑलरेडी होते हैं। अगर आपको फॉलो करना नहीं आता है तो आ जाओ, अपने भाई को मैसेज करो, मैं आपको बता दूंगा डीपली में, कमेंट बॉक्स में लिंक मिल जाएगा, टेलीग्राम का ग्रुप में आ जाओ, एक बार मेरे ग्रुप का माहौल देख लीजिए, एक बार मेरे ग्रुप का माहौल देख लिया ना तो गॉड से thanks कहोगे कि thanks God कि अभी को चैनल मेरी स्क्रीन पर आया, मेरे फोन की स्क्रीन पर आ चुका है। तो इसलिए कहूंगा एक बार मेरे चैनल का माहौल देख लीजिए, अगर आपको ना लगे कुछ अलग औरों से तो यार ऐसा हो नहीं सकता, मेरा नाम बदल देना जो भी आप रखना चाहो, ठीक है। तो ज्यादा हम बकवास ना करते हुए, ठीक है, मैं ज्यादा नहीं बोलता, ठीक है। तो मेन पॉइंट पे आता हूँ, जो चीज मैं आपको बताने वाला हूँ वो चीज मैं आपको सिंपल सा बताता हूँ, शॉर्ट शॉर्ट स्ट्रेटेजी जिसके जरिए आप प्रॉफिट डेफिनेटली बनाओगे बनाओगे, ठीक है। तो देखो इसके लिए आपको करना क्या है, सिंपल वन मिनट का चार्ट ओपन करके रखना, क्या वन मिनट का चार्ट, एक सेकंड रुकना, एक सेकंड बस। तो आपको करना क्या है, वन मिनट का चार्ट ओपन करना, ठीक है। अब जब वन मिनट का आप चार्ट ओपन करोगे तो आपको वन मिनट के चार्ट में रखना और टाइम हमेशा डिफॉल्ट आपको सेट करके रखना है, जिसके जरिए आप प्रॉफिट कंटिन्यू बना पाओ। आपको देखो एक इंडिकेटर की जरूरत जरूरत पड़ेगी, मैं आपको फिर बोल रहा हूँ, एक इंडिकेटर, एक ऐसा इंडिकेटर जिससे मैंने अपनी लाइफ में जो मेरे ऊपर कर्जा हो गया था, जो मेरे ऊपर लोन हो गया था, ठीक है ना, ठीक है, जो सारी मेरी सेविंग चली गई थी जब मैंने ट्रेडिंग में तगड़ा लॉस कर रखा था, ठीक है, जब मैं नया था, तो एक एक ऐसा इंडिकेटर जिसके माध्यम से मैंने ये सारी चीजें यहां से खत्म करी अपनी लाइफ से, जो प्रॉब्लम मेरी लाइफ के अंदर में थी, ठीक है।
तो आपको करना क्या है, सिंपल आपको एक इंडिकेटर उठाना है जो मैं ऑलरेडी पहले बता चुका हूँ उस इंडिकेटर के बारे में, लेकिन फिर भी आज मैं उस चीज के बारे में थोड़ा डीपली और बताना चाहता हूँ। कि इतना चैनल, अरे यार ये तो अपना ही चैनल है, तुम्हें पता ही है, ठीक है ना, क्योंकि इस इंडिकेटर को यूज करना सीखो और प्रॉफिट बनाना सीखो, ठीक है। सिंपल सी वाली बात को मैं बोलूंगा, प्रॉफिट बनाना सीखो और किन किन बातों का ध्यान रखना है वो चीज मैं आप लोगों को बता रहा हूँ, क्योंकि आपको मैं शॉर्ट शॉर्ट पैटर्न बता दूं कि भाई आपको ऐसे ऐसे ट्रेड लेनी है, लेकिन आपको पता है मार्केट के अंदर में इतने सारे पैटर्न्स बनते हैं डेली, इतने सारे पैटर्न्स बन के आते हैं, मार्केट कब कौन सा पैटर्न फॉलो कर ले ये आपको पता भी नहीं चलेगा। तो डियर देखो, जो चीज मैं बताऊंगा वो काम करती है, जहां काम नहीं करेगी वन परसेंट वहां पर और कोई भी पैटर्न बन रहा है तो मार्केट उसको भी फॉलो करेगी। आपको डीपली में देखना होगा कि जितने भी पैटर्न्स मैंने बताए उन पैटर्न्स के बारे में आपको नॉलेज लेनी होगी। उन पैटर्न्स के बारे में अगर आपको नॉलेज हो जाएगी तो आपकी बल्ले बल्ले हो जाएगी, ठीक है। तो इस बात का विशेष ध्यान आपको रखना है कि मार्केट कौन सा पैटर्न्स बना रही है, और मैं लाइव, मुझे लाइव ट्रेड मिलेगी तो मैं लाइव ट्रेड करके आपको दिखाऊंगा भी, जिससे आप प्रॉफिट कंटिन्यू बना पाओ, ठीक है। चलिए चलते हैं। अब आपको करना क्या है, अब आपको करना क्या है, ये कितना चैनल जैसे ही आप लगाओगे तो आपको ना ऊपर वाली लाइन देखनी है ना नीचे वाली देखनी है, आपको कौन सी लाइन देखनी है, जस्ट बीच वाली ही लाइन आपको देखनी है। बीच वाली लाइन के अलावा आपको कुछ भी लाइन नहीं देखनी है। अब जैसे कि मैं बात करूं कोई और, मैं एक अच्छा सा चार्ट भी ओपन करूं या बेकार से बेकार चार्ट ओपन करूं, वो आपको पता लग जाएगा, ठीक है ना। अब देखो आपको करना क्या है, सिंपल सी बात ध्यान रखना, ये जो बीच वाली लाइन है, कोई भी एक रेड कैंडल बीच वाली लाइन को ब्रेक करता है, क्या करता है, मेरी बातों पे ध्यान दो और मेरे माउस के सर्कल पे ध्यान दो कि कहां मैं क्या चीज आपको बता रहा हूं डीपली। जैसे कि कोई भी एक रेड कैंडल बीच वाली लाइन को ब्रेक करती है ऊपर से नीचे, क्या करती है, ऊपर से नीचे। सिर्फ कैंडल एक ऐसा कैंडल होना चाहिए जो बीच वाली ही लाइन को ब्रेक करता हो, ना कि इतना बड़ा कैंडल होना चाहिए कि ऊपर वाली लाइन को भी ब्रेक कर रहा है, नीचे वाली को भी कर रहा है, नीचे इसको भी कर रहा है। तो मतलब बीच वाली लाइन को भी ब्रेक कर रहा है, अगर ये कैंडल नीचे की तरफ यहाँ भी ब्रेक करता तो इस चीज को हम नहीं मानेंगे, ठीक है। मतलब कि सिंपल कि एक रेड कैंडल बीच वाली ही लाइन को ही ब्रेक करे, ब्रेक करेगा तो आपको जो नेक्स्ट ट्रेड प्लेस करनी है वो आपको करनी है कॉल डायरेक्शन में। कहाँ करनी है, कॉल डायरेक्शन में। आपको विशेष ध्यान रखना है इस चीज का, ठीक है ना, ओके। अब आपको क्या करना है, देखो यहाँ भी एक पैटर्न बन रहा है, वी पैटर्न, ठीक है ना, वी पैटर्न बन रहा है। तो आप देखेंगे यहाँ पर मार्केट का मूवमेंट क्या है, ये है पुट डायरेक्शन, ठीक है। और मार्केट कर रही है, ये देखो ये वी पैटर्न बना रही है। तो वी पैटर्न के बारे में जो मैंने नॉलेज दे रखी है डीपली आपको, तो आप जाके प्लीज वीडियो देख लेना, ठीक है, तो आप समझ जाओगे डीपली में, ठीक है। अब जैसे कि मैंने बोला कि कोई भी एक रेड कैंडल बीच वाली लाइन को ब्रेक कर दे, बीच वाली लाइन को ब्रेक कर दे, तो आपको नेक्स्ट ट्रेड लेनी है कॉल डायरेक्शन में, ग्रीन में, अप डायरेक्शन में, ओके, जिससे आपकी ट्रेड शॉर्ट शॉर्ट हो जाएगी, ठीक है। ये एग्जाम्पल मैं आपको थोड़ा डीपली और समझाता हूँ, डीपली समझना, ठीक है। ये तो मैंने बताया रेड पर, ठीक है। अब आते हैं थोड़ा ग्रीन, ग्रीन रेड का मैं दोनों का फंडा आपको मैं बताने वाला हूँ, ठीक है। अब देखो कोई भी एक ग्रीन कैंडल ब्रेक करे ऊपर की तरफ, ऊपर की तरफ ब्रेक करे बीच वाली लाइन को, जब मार्केट बीच वाली लाइन को ब्रेक करता है तो आपको विशेष ध्यान रखना कि इस बीच वाली लाइन को भी ब्रेक कर रहा है और ऊपर वाली लाइन को भी ब्रेक कर रहा है ये तो, तो मतलब एक ही कैंडल दो लाइन को ब्रेक कर रहा है, तो हम इस चीज को नहीं मानेंगे, मतलब आपको यहाँ पर अवॉइड करना है, ठीक है, सिंपल सा फंडा, ठीक है। तो आपको इस बात का ध्यान रखना है। प्लस एक और चीज मैं आपको लाइव भी ट्रेड करके दिखाऊंगा कैसे आप शॉर्ट शॉर्ट ट्रेड निकालोगे ही निकालोगे। अब देखो इसी के अंदर में एक चीज मैं आपको बताऊं, देखो सिंपल सा समझ लेना। अब ये देखो ये एक कैंडल है रेड कैंडल, रेड कैंडल जब मार्केट ने सिर्फ बीच वाली ही लाइन को ब्रेक करा है, बीच वाली लाइन को जब मार्केट ब्रेक करती है तो उसके बाद में एक ग्रीन कैंडल हमको देखने को मिल रहा है, यस। उसके बाद भी देखो तीन कैंडल के बाद में एक कैंडल रेड कैंडल और आ चुका है, उस रेड कैंडल ने सिर्फ बीच वाली ही लाइन को ब्रेक करा है, उसके बाद भी एक ग्रीन कैंडल आ चुका है, यस। माय डियर फ्रेंड्स, चीजें काम करती हैं, सारी चीजें काम करेंगी और प्रॉफिट आप तो बनाओगे यार बनाओगे, ठीक है, सिंपल। जब मैंने बोला है कि एक ग्रीन कैंडल बीच वाली ही लाइन को ब्रेक करे, तो बीच वाली लाइन को ब्रेक करे, तो देखो आप यहां पर बड़े ध्यान से देखो, यहां पर कितनी सारी शॉर्ट शॉर्ट आपको ट्रेड मिल रही है, तो जरा सा फोकस करो। जब एक ग्रीन कैंडल बीच वाली लाइन को ब्रेक कर रहा है, ब्रेक करने के बाद में एक रेड कैंडल हमको देखने को मिल रहा है, यस या नो? बिल्कुल मिल रहा है मेरे भाई। और यहाँ पर देखो ये भी ट्रेड हमारी शॉर्ट शॉर्ट हुई, यस हो चुकी है। तो देन उसके बाद भी आप देखो फिर एक और ग्रीन कैंडल ने तीन कैंडल के बाद में एक ग्रीन कैंडल ने ऊपर की तरफ इस बीच वाली लाइन को ब्रेक कराए, उसके बाद भी मार्केट ने एक रेड कैंडल बनाया ही बनाया है। तो मतलब आपको यहाँ पर ट्रेड ही ट्रेड मिल रही है जिससे आप प्रॉफिट कंटिन्यू कर पाओगे। बस आपको ध्यान रखना कुछ बातों का, कुछ चीजों का, जिससे आप प्रॉफिट बना पाए। देखो यहाँ भी देख लो, बीच वाली लाइन को ब्रेक करा है सिर्फ इसने, उसके बाद भी एक रेड कैंडल आ गया। अब आपको मैं कुछ लाइव एग्जांपल दिखाऊंगा लाइव, ठीक है ना, तो देर ना करते हुए अब आपको समझ में आ गया होगा रेड का और ग्रीन का। जब भी एक रेड कैंडल ब्रेक करेगा नीचे की तरफ बीच वाली लाइन को, तो आपको कॉल डायरेक्शन लेना है। जब भी मार्केट ग्रीन कैंडल नीचे से ऊपर की तरफ बीच वाली लाइन को ब्रेक करेगा तो आपको पुट डायरेक्शन में जाना है, पुट डायरेक्शन, ठीक है। तो ये एक लॉजिक है, इस लॉजिक को समझो, इसमें प्रॉफिट इतना बनाओगे ना तुमने सोची भी नहीं होगी, ठीक है, तुमने सोची भी नहीं होगी, ठीक है ना, इतना प्रॉफिट आप यहाँ पर बना लोगे कंटिन्यू। चलिए ठीक है, अब देखो मैं एक चीज आपको मैं लाइव ट्रेड करके दिखा रहा हूँ लाइव। अब लाइव समझना कि लाइव हमको कैसे काम करती है, कैसे क्या करती हैं, ठीक है ना।
आपको विशेष ध्यान देना, लाइव पैटर्न समझ में आएगा, लाइव ट्रेड में लेके दिखाऊंगा तो लाइव आपको प्रॉफिट कंटिन्यू कर पाओगे। अब देखो मेरी बात ध्यान से सुनो, सिंपल सा फंडा। अब यहाँ ध्यान दो कि एक रेड कैंडल ने बीच वाली लाइन को ब्रेक करा है, ब्रेक करने के ही बाद में आपने यहाँ पर कॉल डायरेक्शन ली होगी, लेकिन लॉस हो जाएगी। लेकिन मैं बोल रहा हूँ मार्टिकल आपको यूज करना ही होगा, मार्टिकल ऑलवेज विन, ठीक है। तो यहाँ पर आपका मार्टिकल विन है यहाँ पर, ठीक है, इसका ध्यान आपको रखना है। उसके बाद में एक ग्रीन कैंडल ने, ग्रीन कैंडल ने नीचे से ब्रेक करा है बीच वाली लाइन को, उसके बाद में पुट डायरेक्शन में आपको ट्रेड मिली ही रही है। लेकिन एक चीज देखना कि मार्केट के अंदर में जब एक ट्रेड आपकी शॉर्ट शॉर्ट हो जाए, मतलब कि एक ट्रेड शॉर्ट शॉर्ट हो जाए, मतलब यहाँ से ब्रेक किया ग्रीन कैंडल ने, उसके बाद में एक रेड कैंडल हमको देखने को मिला, ठीक है। उसके बाद में आपको कम से कम तीन से चार कैंडल का वेट करना, मतलब ये तीन से चार कैंडल इधर से उधर चले तब जाके आपको शॉर्ट शॉर्ट ट्रेड मिलेगी। ये नहीं कि इसने भी ब्रेक कर दिया फिर नीचे की तरफ पुट डायरेक्शन में आ गया, फिर ये कॉल आपने ट्रेड ले ली, फिर इसने भी ब्रेक कर दिया तो नेक्स्ट पुट आ जाएगा, नहीं। मतलब कि एक शॉर्ट शॉर्ट ट्रेड लेने के बाद में तीन से चार कैंडल का आपको वेट करना है, जिससे आपका नेक्स्ट शॉर्ट शॉर्ट ट्रेड आपका बन जाए और एकदम डीपली हो जाए हंड्रेड परसेंट का, ठीक है ना। क्योंकि देखो होता क्या है कि आप लोग क्या करते हो कि जब मार्केट अप डाउनिंग करेगा, एक ही यहाँ पर थोड़ा एक ही रेंज में अप डाउन करेगा, तो आप यहीं पर ट्रेड लेना सोचोगे, तो ये इतना बड़ा पॉसिबल नहीं है मेरे दोस्त मेरे भाई, समझ लो इन सब चीजों को। और हाँ एक और चीज कहूंगा, अगर आपको सीखना है मेरे से, जो शॉर्ट शॉर्ट चीजें मुझे पता है, जो डीपली सारी चीजें मुझे पता है, तो मेरे दोस्त मेरे भाई आ जाओ मेरी मेंटरशिप क्लास के अंदर में, जो मेंटरशिप मेरी स्टार्टअप हो चुकी है, जो मैं आपको वो शॉर्ट शॉर्ट पैटर्न्स बताऊंगा, चालीस से भी ज्यादा शॉर्ट शॉर्ट पैटर्न जो मार्केट के अंदर में डेली बनते हैं, हर वीक जो मार्केट चेंज होती है, मार्केट कब वीक क्या फॉलो करेगी, उन सब चीजों की आपके पास में नॉलेज होनी चाहिए। तो वो सारी चीजें मैं अपनी मेंटरशिप क्लास में दे रहा हूँ। अगर आपको सीखना है, अगर आपको डेली का प्रॉफिट चाहिए ही चाहिए कि भाई मुझे यहाँ से नॉर्मली इतना निकालना है, तो आप डेफिनेटली जो मेरी चीजें हैं उन चीजों को आप यूज कर कर आप डेफिनेटली प्रॉफिट बनाओगे। ये आपके अभी भाई की गारंटी मैं चीज की लेता हूं, क्योंकि कोई मैं चीज में ज्यादा कुछ सपोर्ट रेजिस्टेंस, ठीक है, एसएनआर, ये बहुत कम सिखाऊंगा, क्योंकि मैं सिखाऊंगा मार्केट के शॉर्ट शॉर्ट पैटर्न्स जो मार्केट का बाप भी उनको फॉलो करके चलता है माय डियर फ्रेंड्स। तो अगर आपको सीखना है, अगर आपको प्रॉफिट बनाना है, तो वेलकम है आपका मेंटरशिप क्लास के अंदर में। कमेंट बॉक्स में लिंक मिल जाएगा, आ जाओ टेलीग्राम ग्रुप के अंदर में, जहां पर मुझे मैसेज करके ग्रुप के अंदर में आप देख सकते हैं मेंटरशिप की क्या कंडीशन है ज्वाइन होने की, तो आप ज्वाइन हो जाओ और एंड प्रॉफिट बनाओ मेरी तरह। आपका भाई आपको हमेशा सपोर्ट करेगा कि आप ऑलवेज बस प्रॉफिट ही प्रॉफिट करो, ठीक है। अब मैं आपको दिखाता हूँ लाइव ट्रेड। अब देखो मार्केट में आपको क्या पैटर्न्स का ध्यान रखना है। देखो एक तो वी पैटर्न का ध्यान रखना है, क्या वी पैटर्न्स। मार्केट के अंदर में मैंने वी पैटर्न बता रखा है आपको, वी पैटर्न के बारे में नॉलेज नहीं है भाई तो वी पैटर्न की नॉलेज ले लो, क्योंकि देखो मार्केट में सबसे ज्यादा मार्केट क्या चलती है, वी पैटर्न पे चलती है, क्योंकि मार्केट ने जब जन्म लिया था ना तब से मार्केट वी पैटर्न फॉलो करती आ रही है। जब मार्केट वी पैटर्न फॉलो करते ही आ रही है तो आपको ध्यान किस चीज का रखना है कि जब मार्केट यहाँ से मूवमेंट बना रही है तो आपको वी पैटर्न का विशेष ध्यान रखना है, जिससे आप प्रॉफिट बनाओ, ठीक है। चलिए ठीक है, मैं लाइव लेता हूँ trade, live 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 live. मुझे एक ट्रेड मिल जाए शॉर्ट शॉर्ट, मतलब मुझे लग जाए कि हाँ भाई यहाँ पर है हमारा एकदम अच्छे से ब्रेक कर जाए, तभी मैं ट्रेड प्लेस कर दूंगा, ठीक है ना। चलिए यहाँ भी नहीं मिल रही है मुझे, और हम चलते हैं U S D B R L. U S D B R L पे हम मूवमेंट देखें तो अब तो मुझे नहीं लगता है, क्योंकि यहाँ तो मार्केट का पूरा, अब देखो मार्केट ने यहाँ पर पैटर्न्स बनाए हुए हैं, ठीक है ना। अब इन पैटर्न्स का ध्यान रखो, मार्केट ने यहाँ पर पैटर्न बना रखे हैं। और प्लस एक चीज हमेशा ध्यान रखना कि मार्केट में जब भी बड़े बड़े कैंडल्स बने, क्या बने मार्केट में इतने बड़े बड़े कैंडल आपको देखने को मिले भाई, तो बिल्कुल भी ट्रेड प्लेस नहीं करनी है। क्यों? यहाँ पर ब्रोकर चलाता है और ये इतना चार्ट खराब है कि कुछ चीजें यहाँ पर फॉलो नहीं होती हैं, तो अवॉइड, ठीक है। तो आपको बस ध्यान किस चीज का रखना, बड़े बड़े कैंडल हो तो आपको ट्रेड प्लेस नहीं करनी है, क्योंकि बड़े बड़े कैंडल्स रहेंगे तो वहां पर चीजें फॉलो नहीं होंगी, और जब चीजें फॉलो नहीं होंगी तो आपका लॉस तो भाई तय है, ठीक है। क्योंकि आप बस बस का मन आया कहीं भी ट्रेड प्लेस कर देते हो कि भाई हाँ चलो यहाँ ट्रेड प्लेस करते हैं, ये नहीं देखते कि मार्केट का चार्ट चल क्या रहा है, क्या चल रहा है। और आपको एक चीज बोलूंगा, ध्यान रख लो सबसे पहले तो, कि जब भी आप इस चीज को यूज करो, यूज करने के बाद में 10-20 मिनट पहले पीछे देखो मार्केट में कि ये सारी चीजें मेरी फॉलो हो रही हैं इस चार्ट में या नहीं हो रही हैं। जिस चार्ट में आपको दिखे कि हाँ उस चार्ट में फॉलो हो रही हैं तो आप उस चार्ट में अच्छे से ट्रेड करो और आप प्रॉफिट बनाओगे। ये नहीं है कि बस किसी भी चार्ट में आपने मन आया आपने लगा दिया, ठीक है। तो एक और चीज, मार्केट में डोजी कैंडलों को अवॉइड करना, कि छोटे छोटे डोजी कैंडल जो बनते हैं ना उसमें अवॉइड करना। मैं आपको लाइव ट्रेड दिखाऊंगा, अभी और चीज समझाता हूँ डिटेल में, ठीक है, समझो मेरी बात। अब देखो इसने इसने ब्रेक करा है, ओके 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 ओके, ये तो मुझे लगता है कि मार्केट ने यहाँ पर वी पैटर्न्स भी बनाया हुआ है, तो मार्केट यहाँ पर कुछ भी बनाएगी, ठीक है। अब देखो आपके सामने लाइव चल रहा है, ठीक है, आपके सामने लाइव चल रहा है, लाइव लाइव लाइव, ठीक है। अब मुझे एक चीज बताओ, जब रेड कैंडल ने नीचे की तरफ ब्रेक करा है, नीचे की तरफ ब्रेक करा है, तो हमको कॉल डायरेक्शन में जाना था, यस या नो? यस या नो? हाँ जी जाना था, लेकिन मैंने यहाँ पर कॉल डायरेक्शन क्यों नहीं? क्योंकि देखो यहाँ देखो सबसे पहले मार्केट ने वी पैटर्न बनाया, जब मार्केट ने वी पैटर्न ही बनाया है तो मार्केट किसी भी डायरेक्शन में इस कैंडल को डाल सकती है। जब मार्केट किसी भी डायरेक्शन में डाल सकती है तो आपको एक कैंडल का वेट करना है। अब देखो इतना बड़ा कैंडल बना के नीचे वाली लाइन को भी ब्रेक करके आ गया। अब उसके बाद भी मुझे लगता है कि नेक्स्ट कैंडल जो आने वाला है वो आएगा आपका, क्योंकि एक नीचे भी लेवल है। नहीं भाई देखो यहाँ पर ट्रेड प्लेस नहीं करूंगा मैं, चाहे ये ग्रीन बने, मेरे अकॉर्डिंग तो है सारी चीजें, लेकिन मैं ट्रेड प्लेस नहीं करूंगा क्योंकि मैं आपको समझा रहा हूँ। क्यों? क्योंकि मार्केट में जब मूवमेंट इतना बड़ा है, मतलब ये देखो, ये देखो कितना बड़ा कैंडल बना है, तो आपको ट्रेड बेशक ये यहाँ पर बायस खत्म हो चुके हैं, लेकिन आपको ट्रेड प्लेस कभी भी नहीं करनी चाहिए। क्यों? क्योंकि आप लोगों के पास में कैपिटल तो कम है, आप लोगों के पास में कैपिटल तो कम है, और आप उसको बस इन्हीं सब चीजों को करके लॉस कर लोगे, जिससे आपके लिए दिक्कत आएगी आपके लिए सबसे ज्यादा, ठीक है। क्योंकि ये चार्ट हो चुका है खराब, ठीक है। ये चार्ट को मैं देख पा रहा हूँ, ये चार्ट बहुत ज्यादा खराब है, क्योंकि बड़े बड़े कैंडल, बड़े बड़े कैंडल, मैं फिर बोलूंगा कि जितने भी बड़े बड़े कैंडल्स बने तो आप उस चार्ट पर ट्रेड कभी मत लेना। क्यों? वो चार्ट फॉलो नहीं करेगा, कहीं करेगा कहीं नहीं करेगा, जिसके जरिए आप बेवकूफ बन जाओगे और लॉस कर लोगे, ठीक है। चलिए ओके, तो मैं ना और एक और चार्ट ओपन करता हूँ, मैं लाइव ट्रेड आपके करके दिखाऊंगा लाइव, तब आपको समझ में आएगा डिटेल में और, ठीक है। यूरो सी एच एफ था ये, आ, यूरो जीबीपी, यूरो जीबीपी चार्ट देखा जाए तो यहाँ तो बहुत बड़ा कैलेंडर बना हुआ है, ठीक है, जिसके जरिए यहाँ पर हमको ट्रेड नहीं मिल पा रही है। हाँ ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है। मैंने यहाँ पर बारह बारह डॉलर की पुट डायरेक्शन में ट्रेड प्लेस की है, बारह बारह डॉलर की यहाँ पर मैंने पुट डायरेक्शन में ट्रेड प्लेस की है। वो किस रीजन पे की है जरा आप देख लो, उसी चीज रीजन पे आ, मैंने यहाँ पर डाली हुई है लाइव, ठीक है। तो देखो और समझो, लॉस प्रॉफिट आप लोगों के सामने होगा, लॉस प्रॉफिट आप लोगों के सामने होगा। मार्केट देखो कुछ भी बनाए, ठीक है, मुझे इससे मैटर नहीं है, मैं आपको लाइव सिखाऊं ये सबसे ज्यादा मैटर है। क्यों? क्योंकि भाई देखो चीजें हैं कहीं पर फॉलो है कहीं पर फॉलो नहीं है, उसका रीजन क्या है। अब देखो क्या मुझे यहाँ पर एमटीजी यूज करनी चाहिए, यस या नो? चलो मैं ठीक है एमटीजी यूज करता हूं। तो यहाँ पर मैंने बारह बारह डॉलर की मल्टीपल ट्रेड यहाँ पर प्लेस कर दी है, एमटीजी यूज किया है मैंने, क्या एमटीजी यूज किया है। अब एमटीजी यूज क्यों किया है? वो एमटीजी आप यूज मैंने इसलिए यहाँ पर यूज किया है कि जब मार्केट ने ग्रीन कैंडल ने ब्रेक करा है, ब्रेक करने के बाद में यहाँ पर हमको एक रेड कैंडल देखने को चाहिए था, तो यहाँ पर तो आया नहीं है। उसके बाद में हमने बारह बारह डॉलर की प्लेस कर दी है। देखो मेरे लॉस से अगर आपको समझ में आ जाए, मेरे प्रॉफिट से अगर आपको समझ में आ जाए, तो इससे अच्छा मेरे लिए कुछ भी नहीं होगा। क्योंकि मैं आपको लाइव ट्रेड दिखाऊं, इसमें लॉस भी हो प्रॉफिट भी हो, मेरा कोई दिक्कत नहीं। मैं तो अगर लॉस भी होता है तो मैं तो एक दो ट्रेड मारूंगा अच्छी, मेरा तो रिकवरी हो जाएगा, हंड्रेड डॉलर की मारूंगा तब भी।
बट आप लोगों को थोड़ा डीपली समझ में आना चाहिए, क्योंकि आप लोग प्रॉफिट करोगे तो आपका भाई बस हैप्पी रहेगा, मस्त रहेगा। क्योंकि मैं भी ग्रुप में यही चीज बोलता हूँ कि यार आप सब लोग प्रॉफिट करो और बस मजे करो और एंजॉय करो अपनी लाइफ के अंदर। मैं इसके अलावा कुछ भी चीजें नहीं चाहता। मैं आपको लाइफ के ट्रेड दे रहा हूँ कहाँ पे चीजें क्या फॉलो होती हैं, ठीक है ना। अब मुझे एक चीज बताओ, ये मार्केट ने ग्रीन बनाया, अब ये कैंडल क्या बनेगा बताओ, ये कैंडल क्या बनेगा तुम्हारे अकॉर्डिंग सोचो और अपने माइंड में रखना। मैं भी नहीं बता रहा, लेकिन तुम सोच लो, मैं, मैं बाद में बता दूंगा, ठीक है ना। मैं यहाँ पे एक ट्रेड लेना चाहता हूँ, मेरा मन कर रहा है ट्रेड लेने का एक यहाँ पर, क्या मुझे लेनी चाहिए, क्या मुझे लेनी, चलो छोड़ो यार, रहने दो, अब रहने देते हैं। मैं नेक्स्ट ट्रेड लेता हूं आप लोगों के सामने, आपको डीपली और समझ में आएगा। दिल दिल क्या यहाँ पर ट्रेड मिलेंगी? देख लो, आप लोगों के सामने ट्रेड कर रहा हूं उसी चीज पर जो चीज मैं आपको बता रहा हूं। मैंने किस चीज पर की है उसी चीज पर। देखो यहाँ पर एक हम ट्रेड लाइन लगाएंगे ना, यहाँ से यहाँ से एक ट्रेड लाइन लगाएंगे तो मार्केट का पूरा रेंज बना हुआ कॉल डायरेक्शन में जाने का, और मार्केट वी पैटर्न्स बहुत ज्यादा बना रही है, ठीक है ना। अब देखो ये ग्रीन जा रहा है तो वी पैटर्न पे भी यहाँ पर ट्रेड ले सकता हूँ मैं, लेकिन नहीं लेता क्योंकि मैं आपको समझा रहा हूँ शॉर्ट शॉर्ट। मेरे पैटर्न्स काफी हैं भाई, मेरे पैटर्न्स काफी हैं, उन पैटर्न्स की नॉलेज ले लोगे तो प्रॉफिट बना लोगे कंटिन्यू, ठीक है। इतने बड़े बड़े कैंडल अवॉइड, मार्केट को अवॉइड करो, जितना अवॉइड कर सको दूर रहो ऐसी मार्केट, क्योंकि ये मार्केट लूटने वाली मार्केट है। देखो किस बात का ध्यान रखना है, जो वीक है ना कैंडल की वीक, वीक नहीं कैंडल ब्रेक। अब देखो ये ग्रीन वाले कैंडल ने ब्रेक किया बीच वाली लाइन को, बीच वाली लाइन को जब ब्रेक करा है उसके बाद में यहाँ पर आप पुट डायरेक्शन ट्रेड लेंगे जो ग्रीन बना है, तो यहाँ पर लॉस हो गया, लेकिन एमटीजी यहाँ पर आपकी विन चल रही है प्रेजेंट में, ओके। और उसके बाद भी मैं आपको बोलूं एक चीज और, क्योंकि मार्केट का जो मूवमेंट है वो है यहाँ पर वी पैटर्न्स। इसके बाद में ये कैंडल क्या आएगा बताऊं, इसके बाद में ये कैंडल आएगा पुट डायरेक्शन। मैं ट्रेड ले लेता हूं एक, ठीक है ना, यहाँ पर मैं ट्रेड ले लेता हूं, चलो एक, ठीक है। क्या ये पुट डायरेक्शन आएगा? सोचो और समझो, सोचो और समझो, क्या ये पुट डायरेक्शन ट्रेड आएगी? लॉस भी हो सकता है, प्रॉफिट भी हो सकता है, लेकिन मैंने इसको लिया पुट डायरेक्शन में ट्रेड। क्यों? क्योंकि मार्केट में अभी वी पैटर्न पे थोड़ा सा गैप रह गया, किसी ने भी वी पैटर्न को कंप्लीट नहीं किया, ठीक है ना। तो मैंने उसके according put direction trade place कर दी है, ठीक है। तो थोड़ा सा वेट कर लेते हैं इसका रिजल्ट देखने के लिए। उसके बाद भी फिर हम एक और ट्रेड प्लेस करेंगे अपने बारह डॉलर को, कैसे हम एमटीजी पर कैसे हम रिकवरी करते हैं अगर लॉस होता है तो, ठीक है।
लाइव ट्रेड करके दिखा रहा हूं, समझो कैसे प्रॉफिट बनाते हैं और कैसे लॉस भी होता है तो कैसे निकालते हैं उसको। अब उसके बाद में मैं यहाँ पर लूंगा दो ट्रेड पुट डायरेक्शन में। यहाँ पर मैंने दो ट्रेड प्लेस कर दिए हैं पुट डायरेक्शन में, ठीक है। तो इसका रिजल्ट भी आप देखो, क्योंकि मेरा बारह डॉलर का लॉस हुआ था, लेकिन मैंने एमटीजी यूज किया यहाँ पर, क्योंकि देखो एक चीज है कि आपको एमटीजी की डायरेक्शन पता हो ना, कि एमटीजी की डायरेक्शन पता हो कि यार ये एमटीजी मेरा पुट जाएगा या कॉल जाएगा, मतलब आप, आपने कॉल डायरेक्शन में ट्रेड ली, अब कॉल डायरेक्शन में ट्रेड लेने के बाद में अगर आपका वो लॉस हो जाता है तो आपके पास में वो नॉलेज होनी चाहिए कि यार ये मेरा पुट मैंने कॉल डायरेक्शन में जब ट्रेड ली थी तो क्या मुझे एमटीजी पुट डायरेक्शन में ही लेनी चाहिए या कॉल डायरेक्शन में लेनी चाहिए। आपके पास में एक अनुभव होना चाहिए कि एमटीजी में सेम डायरेक्शन नहीं ले, एक अनुभव के अनुसार लो कि मुझे किस डायरेक्शन में ट्रेड लेनी चाहिए एमटीजी, क्योंकि आप जिस डायरेक्शन में सही ट्रेड प्लेस करोगे ना मेरे भाई, तो आप प्रॉफिट कंटिन्यू बना पाओगे, ठीक है। तो विशेष ध्यान रखना इन सब चीजों का, आप कंटिन्यू प्रॉफिट बना लोगे और हमेशा प्रॉफिट में ही रहोगे। तरीका होना चाहिए बस कुछ चीजें यूज करने का, ठीक है। तो अब आपको थोड़ा बहुत कुछ समझ में आ गया होगा, थोड़ा बहुत या बहुत ज्यादा समझ में आ गया, ठीक है। देखो मैंने बहुत सारी चीजें आपको समझा दी है, बस प्रॉफिट करो मेरे भाई, ऑलवेज हैप्पी रहो। कमेंट बॉक्स में लिंक मिल जाएगा, और अभी तक आप वीडियो देख रहे हो तो आप बहुत सीरियस बंदे हो, आज जो मेंटरशिप में जल्दी से कमेंट बॉक्स में लिंक मिल जाएगा, साथ मिलकर सीखो और प्रॉफिट करो। लाइव ट्रेड करके भी दिखाऊंगा, सब कुछ मजा आएगा आपकी लाइफ के अंदर में, ठीक है। तो मैं चलता हूँ, बस प्रॉफिट करो, फालतू लोगों के चक्कर में मत पड़ो, ज्ञान लो, असली ज्ञान, ठीक है। तो bye bye, see you, take care guys, love you.